India News संवाददाता मनोज चाहड़ ने एसीपी ताज सुरक्षा सैयद अरीब अहमद से पूरी प्रणाली को समझने की कोशिश की है। उन्होंने क्या कुछ कहा है, आपको सुनवाते हैं।
ताजनगरी आगरा में पर्यटन सीजन को लेकर टूरिस्ट डिलाइट ऑपरेशन चलाया जा रहा है। इस ऑपरेशन के तहत नई नई जो प्रणाली है वो लागू की जा रही है। इस समय एसीपी अरीब अहमद जो ताज सुरक्षा एसीपी हैं, उन्होंने एक पर्यटन पथ ये लागू करने का विचार बनाया है। उसकी पूरी रूपरेखा बनाई है कि अगर कोई पर्यटक बाहर से ताजमहल दीदार या कोई अन्य मॉन्यूमेंट दीदार करने आता है तो उसको जाम से निजात मिलेगी। तो उनके लिए पूरा एक प्लान यहाँ पर तैयार किया है। हमारे साथ एसीपी अरीब अहमद जी हैं, हम उनसे सीधे पूछते हैं कि सर किस तरीके का ये पर्यटक पथ है और क्या इससे लाभ पर्यटन जो पर्यटक हैं उनको मिलने वाला है।
देखिए, आदरणीय पुलिस कमिश्नर महोदय के दिशा निर्देश अनुसार हम ऑपरेशन टूरिस्ट डिलाइट चला रहे हैं। इसके तहत पर्यटकों को सुविधा प्रदान करने के लिए जो भी हमसे बन पड़ रहा है वो हम कर रहे हैं। इस जब भी पर्यटन सीजन शुरू होता है तो लगभग दस हजार वाहन पर्यटकों के एक्स्ट्रा शहर में आते हैं। इससे जो पर्यटक हैं उनको जाम से जूझना पड़ता है, कई बार वो समय से ताजमहल नहीं पहुंच पाते और ताजमहल बंद हो जाता है। इसके अलावा कई बार जो शहर के वासी हैं उन्हें भी इन पर्यटक वाहनों से समस्या पैदा होती है, शहर में कंजेशन क्रिएट होता है। इसके लिए हमने एक पर्यटक पथ योजना लागू की है जो एक अक्टूबर से लागू होगी, जब से नया टूरिस्ट सीजन जोर शोर से शुरू होगा। इस पर्यटक पथ योजना के तहत हम सत्तर जगह पर चिन्हित करके क्यूआर कोड लगा रहे हैं। ये क्यूआर कोड स्कैन करने पर जो पर्यटक वाहन है उन्हें एक ऐसा रास्ता दिखाया जाएगा जो रास्ता जाम मुक्त है और जहां पर उनके लिए अच्छी व्यवस्था है। वो वहां से आते हैं तो उन्हें कम समय में पहुंचेंगे और शहर के ट्रैफिक को अवॉइड करके पहुंचेंगे। ये रास्ता इनर रिंग रोड होकर है और इस रास्ते पर हमारे पास पूर्वी गेट ताजमहल पर वो पहुंचेंगे, जहां पर पार्किंग की अच्छी सुविधा उपलब्ध है उनके लिए और उनके लिए बाकी सभी सुविधाएं यहाँ पर उपलब्ध है। पूर्वी गेट हमारा वीआईपी गेट है तो वो आसानी से अंदर चले भी जाएंगे और ताजमहल का उनका जो एक्सपीरियंस है वो बहुत अच्छा रहेगा।
गूगल से भी आप लोग टाई अप कर रहे हैं या गूगल से भी वार्तालाप कर रहे हैं, किस तरीके से ये क्यूआर कोड कहाँ कहाँ लगाए जाएंगे, बॉर्डर पर लगाए जाएंगे या कौन कौन से ऐसे रास्ते होंगे यहाँ पर ये क्यूआर कोड लगाए?
देखिए, हमने जो मैप एजेंसीज हैं सभी से कांटेक्ट किया है इस संबंध में और ये सारा मैप पर अपडेट भी हो जाएगा। कोई ताजमहल का अगर लोकेशन सर्च करता है और नेविगेशन के माध्यम से आना चाहता है तो उसे पर्यटक पथ ही दिखाया जाएगा। ये सत्तर जगह जो हमने चिन्हित की है ये आगरा के बॉर्डर से ही शुरू हो जाती है, चाहे वो एक तरफ फरा टोल हो, एक तरफ टुंडला टोल हो या अलीगढ़ से आने वाहन वाले वाहनों के लिए भी सभी जगह पर जो मुख्य मुख्य मार्ग है हमारे उन पर ये क्यूआर कोड बेस्ड बड़े बड़े साइनेजेस लगाए जाएंगे। इस क्यूआर कोड को स्कैन करते ही वो पर्यटक पथ की ओर डाइवर्ट हो जाएंगे।
लगभग क्या अंदाजा लगाया जा सकता है कि कितने पर्यटन सीजन में कितने पर्यटक ताज नगरी आगरा में आते हैं और क्या क्यूआर कोड स्कैन करने से उनको कितना लाभ मिल पाएगा?
देखिए, पिछले पूरे साल में लगभग सत्तर लाख देशी पर्यटक और सात लाख विदेशी पर्यटक ताजमहल का दीदार करने के लिए।
और इसी के साथ इस बुलेटिन में इतना ही।